Hello everyone, I am Amit Tiwari from amittiwari.net और ये है Rank Math Series का लास्ट पार्ट। I promise इस पार्ट में हम सारे के सारे पेड फीचर्स को एक बार देख लेते हैं, उन्हें यूज करने का तरीका, उनमें और फ्री वर्जन के बीच में कितना डिफरेंस आ रहा है, इन सभी को देखते हैं ताकि आप rank math के जो पेड वर्जन है उसको अच्छी तरीके से यूज कर सकें और अगर अभी तक आपने परचेज नहीं किया है तो आप ये डिसीजन बना सकें कि आपको फ्री वर्जन ही लेना है या पेड वर्जन पर अपग्रेड करना भी है। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और इस पूरी प्रोसेस को देखते हैं, rank math plugin के पूरे वॉक थ्रू को कंप्लीट करते हैं।
सो हम आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और अब देखते हैं बाकी की बची हुई सेटिंग्स को। जनरल सेटिंग्स में हम अदर्स नाम की टैब के ऊपर हैं और यहाँ पर जो आपको इकलौता चेंज डिफरेंट सेटिंग देखने को मिलती है वो है remove media data from RSS feed. तो ये ऑप्शन क्या करेगा कि आपकी जो आरएसएस फीड है उसमें से मीडिया वाली इंफॉर्मेशन हटा देता है। अगर आप अपनी Website पर कॉन्स्टेंटली ऐसे वीडियोस वगैरह अपलोड कर रहे हैं जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए, जिनकी इंफॉर्मेशन फीड में होनी चाहिए, तो आप इसे अनटिक रहने दें, अदरवाइज इसे आप हटाकर इस सेटिंग को ऑन कर सकते हैं और अपनी आरएसएस फीड में से मीडिया यानी कि वीडियो, इमेज वगैरह की डिटेल्स को हटा सकते हैं। इसके बाद जनरल सेटिंग्स में ही हम वू कॉमर्स पर आते हैं और वू कॉमर्स में भी हमको कुछ डिफरेंट सेटिंग मिलती हैं जो कि आपको फ्री वर्जन में दिखाई नहीं देती हैं। यहाँ पर हम सबसे लास्ट में आएंगे और ग्लोबल आइडेंटिफायर नाम की सेटिंग आपको प्रो वर्जन में दिखाई देती है। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप कौन सा ग्लोबल आइडेंटिफायर आप seo सेटिंग्स में इनेबल रखना चाहते हैं और सर्च इंजन्स को बताना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप शो ग्लोबल आइडेंटिफायर नाम के इस बटन को क्लिक करके यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप अपने प्रोडक्ट पेज पर कौन सा ग्लोबल आइडेंटिफायर जो प्रोडक्ट के लिए होता है उस वैल्यू को यहाँ पर रखना चाहते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपके जो भी हिडन प्रोडक्ट्स हैं उनको बाय डिफॉल्ट नो इंडेक्स करने का ऑप्शन भी आपको rank math प्रोवाइड करता है। ये तीनों ऑप्शन वू कॉमर्स यूजर्स के लिए, यानी कि जो ई कॉमर्स वेबसाइट्स बना रहे हैं, रन कर रहे हैं वर्डप्रेस के ऊपर, उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। seo की जो बारीक सेटिंग्स होती हैं उनको इनेबल करता है, तो इसीलिए अगर आप वू कॉमर्स प्लेटफॉर्म चला रहे हैं तो rank math SEO प्रो आपके लिए यूजफुल हो सकता है। इसके बाद हम आते हैं टाइटल्स और मेटा सेटिंग में, और यहाँ पर सबसे पहले ग्लोबल मेटा सेटिंग में ही अगर हम सबसे नीचे आ जाएं तो यहाँ पर हमें कस्टम इमेज वाटर मार्क्स का ऑप्शन दिखाई देता है। यहाँ पर या तो आप किसी भी एक इमेज को एज वाटर मार्क यूज कर सकते हैं अपनी सारी इमेजेस में, या फिर आप टेक्स्ट को दे सकते हैं, कोई भी टेक्स्ट यहाँ पर जो भी आप ऐड करेंगे वो एज वाटर मार्क ऐड हो जाएगा। इसके अलावा आपको डिफॉल्ट थंबनेल वाटरमार्क भी देखने को मिल रहा है, यानी कि अगर आप किसी एक पर्टिकुलर खास आइटम को अपनी थंबनेल्स के ऊपर एज वाटरमार्क यूज करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। As you can see, image और थंबनेल दोनों rank math का जो प्रो वर्जन है वो आपकी प्रोटेक्ट कर देता है। इसके बाद हम टाइटल्स एंड मेटा सेटिंग्स में ही आ जाते हैं पोस्ट वाली सेटिंग्स पर। पोस्ट की सेटिंग में आपको फ्री वर्जन और पेड वर्जन के बीच में सिर्फ कुछ ही सेटिंग्स हैं जो अलग-अलग देखने को मिलती हैं। सबसे पहली है ऑटो डिटेक्ट वीडियो, यानी कि जो भी आपके पोस्ट पर वीडियो होगा वो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा उसे और जो भी seo सेटिंग्स है उसके अंदर वीडियो को इनेबल कर दिया जाएगा। उसके अलावा ऑटो जनरेट इमेज वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यानी कि जो आपका वीडियो ऑटोमेटिकली डिटेक्टेड हुआ है उसके लिए एक इमेज, थंबनेल इमेज को जनरेट करके rank math का जो प्रो वर्जन है वो ऑटोमेटिकली स्कीमा सेटिंग्स में प्रोवाइड कर सकता है और उसको कन्वे कर सकता है। गूगल को जो आपका वीडियो है उसका स्कीमा मार्कअप और उसका जो थंबनेल है, इमेज है, वो ऑटोमेटिकली जनरेट करके rank math SEO pro provide कर सकता है। इन दोनों ऑप्शंस को आपको ऑन रखना चाहिए। इसके अलावा पोस्ट सेटिंग में ही सबसे नीचे अगर हम आ जाते हैं तो जो थंबनेल का वाटरमार्क है उसको कस्टमाइज करने का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। आपकी जो ओवरऑल जनरल सेटिंग है वहां पर आपने थंबनेल का वाटरमार्क सेलेक्ट ऑलरेडी कर रखा है, लेकिन अगर आप चाहें तो अपनी पोस्ट के थंबनेल के वाटरमार्क के लिए कुछ भी अलग सेटिंग कर सकते हैं। आप इसे ऑफ कर सकते हैं, प्ले आइकन, जिफ आइकन या फिर आप अपना कोई भी टेक्स्ट भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। सेम यही सेटिंग्स आपको पोस्ट के साथ साथ पेज वाले ऑप्शन पर भी देखने को मिलती हैं। सो हम पेज ऑप्शंस को अलग से नहीं देखेंगे, जो अभी अभी हमने पोस्ट के लिए बताया है वही सारे ऑप्शन आपको पेज के अंदर भी देखने को मिलते हैं, आपको वैसे ही सेट करने होंगे। इसके बाद हम आ जाते हैं प्रोडक्ट सेक्शन के अंदर, टाइटल्स एंड मेटा के अंदर, और प्रोडक्ट ऑप्शन में क्या क्या नई सेटिंग्स हैं उनको देख लेते हैं। यहाँ पर भी आपको ऑटो डिटेक्ट वीडियो और ऑटो जनरेट इमेज का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इन दोनों को आपको ऑन रखना है। इनका जो लॉजिक है, जिनकी रीजनिंग है, वो पोस्ट और प्रोडक्ट वाले पेज के जैसी ही रहेंगी। इसका यूज क्या है, जैसा कि पोस्ट और पेज के लिए मैंने बताया था, आपके प्रोडक्ट पेज पर जो भी वीडियो मिलते हैं उनके लिए थंबनेल को जनरेट करके अपने आप ही rank math SEO pro schema data generate कर देगा और उस पेज पर एम्बेड कर देगा। सिमिलरली अगर प्रोडक्ट की सेटिंग के सबसे एंड में अगर आप आते हैं तो आपको यहाँ पर थंबनेल वाटरमार्क के भी सेम ऑप्शन दिखाई देते हैं। आप इसे ऑफ कर सकते हैं, प्ले आइकन पर सेट कर सकते हैं, जिफ आइकन पर सेट कर सकते हैं, या फिर अपना कोई भी कस्टम टेक्स्ट यहाँ पर यूज कर सकते हैं। सेम यही सेटिंग्स आपको स्टोरीज के लिए भी दिखाई देती हैं, auto detect video, auto generate image और जो थंबनेल है उसके वाटरमार्क के लिए सेटिंग आपको दिखाई दे रही है। यहाँ पर मैं इन्हें अलग-अलग करके मेंशन कर रहा हूँ so that you actually know कि फ्री वर्जन और पेड वर्जन के बीच में ये सेटिंग्स डिफरेंट हैं, ये ऑप्शंस अवेलेबल हैं। सिमिलरली अगर आप टाइटल्स एंड मेटा सेटिंग के अंदर ही पोस्ट और पेज की कैटेगरी और टैग्स पर जाते हैं तो वहां पर भी आपको सिर्फ जो ओनली डिफरेंस देखने को मिलेगा वो होगा डिफॉल्ट थंबनेल वाटरमार्क का। यही सेटिंग है जो हर जगह चेंज हो रही है, बाकी फ्री वर्जन और पेड वर्जन के बीच में और कोई भी डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये यहाँ पर फ्री वर्जन में नहीं होता है और पेड वर्जन में होता है। तो एक बहुत छोटा सा डिफरेंस है, सिर्फ इसके लिए आपको rank math प्रो वर्जन को यूज करने की जरूरत नहीं है। इसके बाद टाइटल्स और मेटा में और कोई डिफरेंस नहीं है। हम आ जाते हैं साइट मैप सेटिंग्स में। साइट मैप की सेटिंग्स भी फ्री वर्जन और पेड वर्जन के बीच में बाकी सारी सेम है। ओनली डिफरेंस इज कि साइट मैप सेक्शन में पेड वर्जन में आपको न्यूज साइट मैप मिल जाता है, वीडियो साइट मैप मिल जाता है और लोकल साइट मैप मिल जाता है। इनकी सेटिंग्स को एक बार हम देख लेते हैं। मैं आ गया हूँ साइट मैप सेक्शन में। यहाँ पर मैं जानबूझकर H T M L site map को कवर नहीं कर रहा हूँ because S E O point of view से H T M L site map आप यूज करो ना यूज करो, इट्स सेम, मतलब ना कोई फायदा है ना कोई नुकसान है। It's up to you whether you want to use it.
और don't want to use it. तो हम यहाँ पर स्पेशल साइट मैप वाले सेक्शन में आ जाते हैं, ये आपको फ्री वर्जन में ही दिखाई देगा। न्यूज साइट मैप को एक बार मैं ओपन करता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले गूगल न्यूज में जो पब्लिकेशन का नाम आपने दिया हुआ है वैसा ही नाम यहाँ पर आपको एंटर करना होगा। इसके बाद आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि एक्चुअली में किस किस टाइप के पेजेस को आप न्यूज साइट मैप में ऐड करना चाहते हैं। यानी कि अगर आपकी वेबसाइट पर पोस्ट ही हैं जिन पर सिर्फ न्यूज़ ऐड की जाती है तो आप पोस्ट को सेलेक्ट कर लेंगे। पेजेस पर कई बार वेबसाइट्स में अधिकतर न्यूज़ नहीं पब्लिश की जाती है तो पेजेस को हम हटा लेते हैं। इसके अलावा अगर आपने कोई कस्टम पोस्ट टाइप बनाया है या अगर आपकी थीम ने कोई कस्टम पोस्ट टाइप बना रखा है न्यूज़ और सम स्टोरीज या समथिंग एल्स, तो उसे भी यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर इस डेमो वेबसाइट में वेब स्टोरीज नाम का प्लगइन ऑलरेडी कनेक्टेड है, इंस्टॉल्ड है, एक्टिवेटेड है, तो इसीलिए यहाँ पर स्टोरीज का सेक्शन दिखाई दे रहा है। स्टोरीज में भी हम न्यूज़ को अपलोड करते हैं तो इसीलिए पोस्ट और स्टोरीज को यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। किसी अगर खास टाइप के पोस्ट टर्म को आप न्यूज़ से एक्सक्लूड करना चाहते हैं, राइट, तो उसे भी यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ये बेसिकली कैटेगरीज हैं जिनको अगर आप चाहें तो न्यूज़ सेक्शन से हटा सकते हैं। जस्ट ध्यान रखिएगा कि कोई भी ऐसी कैटेगरी आप ना यहाँ पर सेलेक्ट कर लें जिसमें आप न्यूज़ पब्लिश कर रहे हो, अदरवाइज दिक्कत हो जाएगी। न्यूज़ के बाद हम आ जाते हैं वीडियो साइट मैप वाले सेक्शन में। वीडियो साइट मैप सेक्शन में सबसे पहला ऑप्शन जो आपको दिखाई दे रहा है वो है हाइड साइट मैप का, यानी कि आपकी वेबसाइट पर जो आने वाले नॉर्मल विजिटर हैं उनको ये साइट मैप दिखाई दे या ना दिखाई दे, इसे आप बाय डिफॉल्ट ऑन कर लें तो अच्छा रहता है। इसके बाद किस टाइप के वो पोस्ट यानी कि पेज हैं जिनके ऊपर आपके वीडियो साइट मैप में कंटेंट को आना चाहिए, यानी कि अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ पेजेस के अंदर जो वीडियोस हैं वही वीडियो साइट मैप में जाएं, या अगर आपने वीडियो कंटेंट के लिए कोई डिफरेंट टाइप का पोस्ट बना रखा है, अगर आपकी थीम पर ऐसी कोई डिफरेंट पोस्ट टाइप है या फॉर एग्जांपल वीडियो न्यूज़ या समथिंग एल्स, अगर आप उसे सेलेक्ट करना चाहते हो तो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके अलावा कस्टम फील्ड का ऑप्शन है, यानी कि ऐसे कस्टम फील्ड जो ACF के थ्रू हम कस्टम फील्ड्स बनाते हैं जिनमें आपने स्पेशल कोई वीडियो कंटेंट ऐड किया हुआ है, अगर आप उसे यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप उस कस्टम फील्ड को ऐड कर सकते हैं। एंड then इसके बाद आपको सेव चेंजेस बटन पर क्लिक करना होगा। अधिकतर सेटिंग्स के अंदर मैं सेव चेंजेस बटन नहीं बता रहा हूँ because it's most obvious thing, you should definitely do it. इसके बाद हम आ जाते हैं लोकल साइट मैप सेक्शन में। लोकल साइट मैप सेक्शन में आपको KML file को साइट मैप में ऐड करने का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसको ऑन कर लेना है एंड डन, कोई और सेटिंग नहीं है। सो ये थी साइट मैप की प्रो वाली सेटिंग। इसके बाद हम 404 मॉनिटर सेक्शन में आ जाते हैं। 404 मॉनिटर सेक्शन में अगेन हम बात करने वाले हैं सिर्फ प्रो सेटिंग के बारे में। ओके, तो 404 मॉनिटर में जो हमें इकलौती सेटिंग यूनिक दिखाई देती है जो फ्री वर्जन में नहीं है, वो है ये एक्सपोर्ट वाला बटन। यानी कि अगर आप प्रो वर्जन को यूज कर रहे हैं तो आप अपनी 404 जितनी भी क्वेरीज हैं आप उनको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। आप डेट सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पर किस डेट से किस डेट के बीच में जो भी आपकी URLs 404 जा रहे हैं आप उनको एक्सपोर्ट कर सकते हैं।
अगर आप फ्री वर्जन यूज कर रहे हैं तो यहाँ से आप एक्सपोर्ट नहीं कर पाएंगे, आपको मैनुअली एक एक लिंक को you know copy paste करना पड़ेगा। सो ये इकलौता डिफरेंस है। इसके बाद हम आ जाते हैं रीडायरेक्शन वाली सेटिंग के अंदर। रीडायरेक्शन सेटिंग में भी आपको दो तीन डिफरेंस ही देखने को मिलते हैं, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। नंबर एक है इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट। यहां पर जो आपको इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट बटन दिखाई दे रहा है, ये आपको फ्री वर्जन में सिर्फ और सिर्फ एक्सपोर्ट दिखाई देता है, इंपोर्ट का ऑप्शन नहीं है। यानी कि अगर आपकी कोई दूसरी वेबसाइट है जहां से आप रीडायरेक्शन वाली सेटिंग को, रीडायरेक्शन वाले मैप को अगर आप इंपोर्ट करना चाहते हैं, दूसरी किसी वेबसाइट से आपने एक्सपोर्ट कर दिया था लेकिन यहां पर आप इंपोर्ट नहीं कर पाएंगे, राइट। फ्री वर्जन में सिर्फ एक्सपोर्ट देखने को मिलता है और पेड वर्जन में इंपोर्ट का ऑप्शन भी दिखाई देता है, विच इज एक्चुअली यूजफुल. अगर आपकी बड़ी वेबसाइट है तो ये आपके लिए यूजफुल होता है। इसके अलावा जो एक एक्स्ट्रा सेटिंग आपको प्रो वर्जन में मिलती है वो है मैनेज कैटेगरीज की, यानी कि आप अपने अगर रीडायरेक्शन वाले यूआरएल्स को, उन सेटिंग्स को अलग-अलग कैटेगरीज में मैनेज करना चाहते हैं तो आप रीडायरेक्शन के लिए अलग-अलग कैटेगरीज बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल लेट से मैं यहाँ पर देता हूँ प्रोडक्ट रीडायरेक्ट एंड यहाँ पर पेरेंट कैटेगरी को सेलेक्ट करने का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, बट अभी क्योंकि मैंने कोई पेरेंट कैटेगरी नहीं बनाई है तो यहाँ पर मुझे नहीं दिखाई देगा। इसके बाद मैं ऐड न्यू कैटेगरी करूंगा तो यहाँ पर ये रीडायरेक्शन वाली सेटिंग्स की अपनी एक कैटेगरी बन गई है, राइट। ये प्रोडक्ट या पोस्ट की कैटेगरी नहीं है, ये सिर्फ रीडायरेक्ट यूआरएल्स की कैटेगरी है। तो ये अपने आप में you know बड़ी वेबसाइट में मैनेज करने के बेटर ऑप्शन प्रोवाइड करता है। बट अगर आपकी छोटी वेबसाइट है या अगर आपने ज़्यादा रीडायरेक्शन वाले यूआरएल्स नहीं बना रखे हैं तो इसकी आपको ज़रूरत नहीं है। सो rank math की सेटिंग्स के अंदर प्रो वर्जन की जो एक्सक्लूसिव सेटिंग्स हैं वो इतनी ही है। इसके बाद दो और एक्स्ट्रा सेटिंग्स मिलती हैं जो आपको मिलती हैं पेज के या पोस्ट के बनाते वक्त rank math की सेटिंग्स में। तो एक बार मैं आ जाता हूँ पेज में, ऑल पेज पर आता हूँ। इन सेटिंग्स को आपको दिखा देते हैं बिकॉज ताकि आपको पता लग जाए कि आप क्या स्पेशल लेने वाले हैं। यहाँ पर मैं किसी भी एक पेज की एडिट सेटिंग्स के अंदर आ जाता हूँ, right, and then rank math settings पे आ जाता हूँ। Rank math सेटिंग्स पे यहाँ पर आपको जो एक्सक्लूसिव सेटिंग देखने को मिल रही है वो आपको देखने को मिलेगी इस एडवांस टैब पर मैं आ जाता हूँ और यहाँ पर ये गूगल बॉट न्यूज़ इंडेक्स वाला चेकबॉक्स आपको एक्स्ट्रा दिखाई दे रहा है। सो अगर आप चाहते हैं कि आपका कोई एक खास पेज या पोस्ट गूगल न्यूज़ में नो इंडेक्स रहे, गूगल में नो इंडेक्स नहीं रहेगा, गूगल न्यूज़ में नो इंडेक्स आपको रखना है, तो यहाँ पर आप नो इंडेक्स को यूज़ कर सकते हैं और गूगल न्यूज़ में ये पर्टिकुलर पेज या पोस्ट नहीं जाएगा। तो ये सेटिंग आपको एक्सक्लूसिव मिलती है प्रो वर्जन में, क्योंकि गूगल न्यूज़ की सेटिंग्स आपको प्रो वर्जन में ही दिखाई देती हैं, फ्री वर्जन में नहीं मिलती। इसके अलावा जो आपको एक एक्स्ट्रा सेटिंग और दिखाई दे रही है प्रो वर्जन में वो है ब्रेड क्रम टाइटल की, यानी कि अगर आप इस पर्टिकुलर पेज का ब्रेड क्रम में कोई भी एक डिफरेंट टाइटल रखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट जो भी आपके पेज का टाइटल होता है, चाहे वो जितना लंबा हो उतना ही लंबा टाइटल ब्रेड क्रम में दिखाई देता है। और अगर आपकी पोस्ट का टाइटल बहुत लंबा है तो कई बार वो पेज में बहुत अगली दिखाई देता है, बहुत ही ज़्यादा गंदा दिखाई देता है, दूसरी लाइन में मोबाइल में कई बार दिखाई देने लगता है। सो इस अगलीनेस को आप छुपा सकते हैं यहाँ पर ब्रेड टाइटल एक छोटा सा कोई भी कस्टम यूनिक देकर। सो, ये थी इतनी ही सेटिंग्स हैं जो आपको प्रो वर्जन में एक्स्ट्रा मिलती हैं। तो now you know कि फ्री वर्जन और पेड वर्जन के बीच में एग्जैक्टली कितना डिफरेंस है, और आई होप कि अब आप बेटर तरीके से डिसाइड कर सकते हैं कि आपको प्रो वर्जन को लेने की जरूरत है या आपका फ्री वर्जन में काम चल जाएगा।
सो ये था rank math का कंप्लीट ओवरव्यू। चार पार्ट में आपको rank math की एक एक सेटिंग को हमने डिटेल में आराम से बता दिया है, एक्सप्लेन कर दिया है। नाउ आपके डिसीजन है कि आपको योस्ट यूज करना है, फिर rank math और rank math का फ्री वर्जन यूज करना है या फिर प्रो वर्जन। अगले वीडियो में मिलते हैं किसी और खास टूल के साथ में। Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from amittiwari.net and I will see you next time. Take care.